हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel 3 brother Taylor पे। और आज मैं आपको इस तरह का एक ladies purse बनाना सिखाऊंगा। जो इस तरह का एक purse बनाया है मैंने, और यहाँ ऊपर मैंने दो जिप लगाई है। तो इस तरह से यहाँ दो पॉकेट आएगा ऊपर। और दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और आगे शेयर भी करें। और दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल subscribe नहीं किए तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें। और जिन लोगों ने मेरे चैनल पहले से subscribe कर रखे है उसका बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ में बेल आइकन भी दबाइए ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। और उसके अंदर मैंने ऐसी रबर सीट ली है, और आपके पास रबर सीट नहीं है तो आप फॉर्म सीट भी यूज़ कर सकते हो। और उसका माप मैंने यहाँ ग्यारह इंच का लिया है और यहाँ मैंने आठ इंच का लिया है। तो इस तरह से ग्यारह बाई आठ इंच का एक cutting लेना है हमें रबर सीट का। और ऊपर ऐसा फैब्रिक लगाऊंगा, तो इस तरह का फैब्रिक यूज़ किया है मैंने, जरी वाला फैब्रिक है ड्रेस मटेरियल का। और ये फैब्रिक के साथ ऊपर ऐसा गोल्डन फैब्रिक लगाऊंगा, जो इस तरह का गोल्डन का फैब्रिक है। और ये फैब्रिक का माप मैंने यहाँ आठ इंच का लिया है और यहाँ मैंने छः इंच का लिया है। तो इस तरह से आठ बाई छः इंच का हमें एक cutting लेना है फैब्रिक का। और यहाँ इसके साथ जो गोल्डन फैब्रिक लगाऊंगा उसका माप मैंने यहाँ आठ इंच का लिया है और यहाँ साढ़े तीन इंच का माप लिया है। तो इस तरह से आठ बाई साढ़े तीन इंच का हमें दो cutting लेना है इस तरह का। और ऊपर जो जिप लगाऊंगा उसका माप मैंने यहाँ तेरह इंच का लिया है। तेरह इंच की हमें दो जिप लेनी है। और ये अस्तर का माप मैंने यहाँ आठ इंच का लिया है और यहाँ छः इंच का लिया है। तो इस तरह से आठ बाई छः इंच का हमें तीन cutting लेना है, जो इस तरह से मैंने तीन cutting लिया है। और साइड में जो बॉर्डर लगाऊंगा उसका माप मैंने यहाँ तीन इंच का लिया है और यहाँ मैंने दो इंच का लिया है। तो यहाँ मैंने नीचे रबर सीट लगाई है और ऊपर फैब्रिक लगाकर सिलाई कर दी है। पहले से अस्तर नहीं लगाया है, अस्तर नहीं लगाना है पहले। और अब हमें ये रबर सीट में सेंटर में निशान कर देना है। यहाँ का ग्यारह इंच का माप है तो यहाँ साढ़े पाँच इंच पे हम सेंटर में निशान कर देंगे। तो इसी तरह यहाँ दूसरी साइड भी हमें सेंटर में निशान कर देना है। यहाँ ग्यारह इंच का माप है तो साढ़े पाँच इंच पे निशान कर देना है। और अब यह फैब्रिक का माप यहाँ आठ इंच का है और यहाँ छः इंच का है। तो हमें इस तरह से यहाँ से फोल्ड कर देना है, इस तरह से मोड़ देना है और यहाँ सेंटर में हमें निशान कर देना है। तो यहाँ सेंटर पे निशान कर देता हूँ मैं। इसी तरह यहाँ दूसरी साइड भी हमें सेंटर पे निशान कर देना है। और अब यहाँ रबर सीट का निशान और यह फैब्रिक का निशान दोनों सेंटर का निशान हमें मिला लेना है और दोनों निशान मिलाकर हमें यहाँ सिलाई कर देनी है। तो यह ऊपर मैं सिलाई कर देता हूँ।
और अब यहाँ हमें गोल्डन फैब्रिक लगा देना है, जो हमने आठ बाई साढ़े तीन इंच का cutting किया था वो हमें यहाँ ऊपर रख देना है इस तरह से और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। और अब ये फैब्रिक को हमें ऊपर की साइड मोड़ देना है इस तरह से और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। तो इसी तरह यहाँ दूसरी साइड भी हमें दूसरा गोल्डन फैब्रिक लगा देना है, जो यहाँ इस तरह से ऊपर रखना है और यहाँ ऊपर सिलाई कर देनी है। और अब ये फैब्रिक को हमें ऊपर की तरफ मोड़ देना है इस तरह से और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। और अब यहाँ साइड में जो ज़्यादा फैब्रिक है उसको हमें cutting कर लेना है। तो चारों तरफ से जो ज़्यादा फैब्रिक है उसको मैं cutting कर लेता हूँ। रबर सीट को हमें cutting नहीं करना है, जो फैब्रिक ज़्यादा है उसको ही cutting कर लेना है। तो इस तरह से हमें ये पार्ट तैयार कर लेना है, जो इस तरह से मैंने तैयार कर लिया है। और अब यहाँ ऊपर हमें थोड़ा राउंड दे देना है, तो इस तरह से यहाँ राउंड शेप में हमें cutting कर लेना है। और अब यहाँ हमें राउंड में सिलाई कर देनी है, तो यहाँ मैं सिलाई कर देता हूँ। और अब यहाँ दूसरी साइड भी हमें राउंड में cutting कर लेना है, इस तरह से सेंटर से मोड़ कर यहाँ हमें इसी तरह cutting कर लेना है राउंड में। और यहाँ भी हमें सिलाई कर देनी है। और हमें यहाँ से इस तरह मोड़ना है और यहाँ सामने की साइड भी हमें राउंड में cutting कर लेना है इस तरह रखकर। तो यहाँ भी मैं cutting कर लेता हूँ। यहाँ हमें दोनों साइड cutting कर लेना है राउंड में ही। और यहाँ भी हमें सिलाई कर देनी है, तो यहाँ भी मैं ऊपर राउंड में सिलाई कर देता हूँ। तो इस तरह से हमें राउंड में शेप दे देना है। और अब यहाँ हमें पाइपिंग लगा देनी है, तो यहाँ मैं पाइपिंग लगा दूँ। तो सेंटर से मैं पाइपिंग लगाना शुरू करूँगा। तो यहाँ पहले मैं प्लास्टिक का टुकड़ा रख देता हूँ। और अब ये जो रबर की पाइपिंग है, जो इस तरह की रबर की पाइपिंग होती है, उसके ऊपर मैंने ऐसा गोल्डन का लेस लगाया है, जो इस तरह से पाइपिंग तैयार कर ली है। और अब यहाँ से हमें पाइपिंग लगा देनी है। तो यहाँ से मैं सेंटर से शुरू करता हूँ।
और यहाँ राउंड है इसलिए यहाँ पाइपिंग को हमें कट करना है। तो यहाँ राउंड में पाइपिंग को कट कर लेता हूँ। और यहाँ भी हमें राउंड में कट कर लेना है पाइपिंग को। तो यहाँ भी राउंड में मैं पाइपिंग के ऊपर कट कर लेता हूँ। तो इस तरह से हमें पाइपिंग लगा देनी है। तो इस तरह से मैं पाइपिंग लगा देता हूँ। और अब ये प्लास्टिक का टुकड़ा है उसको हमें इस तरह से ऊपर की साइड मोड़ देना है और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से हमारी पाइपिंग हो जाएगी। जो इस तरह से मैंने पाइपिंग लगा दी है। और अब ये तीनों अस्तर में ले लेना है। तीनों अस्तर एक साथ रखकर हमें यहाँ ऊपर ये पार्ट रख देना है। तो इस तरह से हमें यहाँ ऊपर ये पार्ट रख देना है। और यहाँ अस्तर के ऊपर भी हमें राउंड में cutting कर लेना है यहाँ से। तो यहाँ मैं राउंड में निशान कर लेता हूँ। तो यहाँ इस तरह से हमें निशान कर लेना है। यहाँ दोनों साइड हमें राउंड में निशान कर लेना है। और अब यहाँ से भी हमें राउंड में cutting कर लेना है। तीनों अस्तर एक साथ रखकर cutting कर लेना है हमें। और अब यहाँ सेंटर में हमें निशान कर लेना है। तो तीनों अस्तर एक साथ रखकर यहाँ सेंटर पे मैं निशान कर लेता हूँ। और ये दोनों जिप को भी हमें सेंटर पे निशान कर देना है। तो इस तरह से मैं यहाँ दोनों जिप को सेंटर पे निशान कर देता हूँ। और ये जिप को हमें दोनों साइड हमें सेंटर पे निशान कर देना है। तो इस तरह से मैं दूसरी जिप के ऊपर भी मैं सेंटर पे निशान कर देता हूँ।
और अब ये दोनों जीप हमें सामने सामने मिला लेनी है इस तरह से, और ये दोनों सेंटर का निशान हमें मिला लेना है। तो इस तरह से हमें दोनों जीप मिला लेनी है और यहाँ हमें सिलाई कर देनी है और ये दोनों जीप हमें जोड़ देनी है। तो इस तरह से हमें ये दोनों जिप जोड़ देनी है। तो इस तरह से मैंने दोनों जिप जोड़ दी है और अब ये एक अस्तर लेना है हमें, और ये जिप का सेंटर और ये अस्तर का सेंटर दोनों सेंटर में मिलाकर यहाँ इस तरह से माप कर लेना है। तो यहाँ से मैं राउंड में माप कर लेता हूँ इस तरह से, और यहाँ से हमें सिलाई कर देनी है। तो यहाँ से मैं सिलाई शुरू करता हूँ। तो इस तरह से हमें यहाँ जिप लगा देनी है। और अब ये जो जिप है हमें इस तरह से अंदर की साइड मोड़ देनी है इस तरह से, और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। तो जो ये जो जिप है उसके ऊपर हमें जी सिलाई करनी है। तो यहाँ जो दूसरी जिप है उसके ऊपर मैं सिलाई कर देता हूँ। तो इस तरह से मैं दोनों जिप जोड़कर यहाँ इस तरह से सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से मैंने दोनों जिप जोड़ दी है और यहाँ सिलाई कर दी है। और अब ये दूसरा अस्तर लेना है, यहाँ भी हमें जिप का और अस्तर का सेंटर दोनों मिला लेना है और यहाँ भी हमें इस तरह से माप कर लेना है और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है और यहाँ हमें दूसरा अस्तर जोड़ देना है जिप के साथ।
और अब हमें यह तीसरा अस्तर लेना है और यहाँ भी हमें दोनों सेंटर मिला लेना है। जिप का और अस्तर का सेंटर मिलाकर हम यहाँ से इस तरह से माप कर लेंगे और यहाँ हम इस तरह से तीसरा अस्तर जोड़ देंगे। तो इस तरह से हमें ये पॉकेट तैयार कर लेना है। इस तरह से हमें दोनों जिप के साथ ही तीनों अस्तर जोड़ देना है। और अब यहाँ जो खुला है वहाँ तीनों अस्तर एक साथ रखकर हमें यहाँ साइड में सिलाई कर देनी है। तो यहाँ मैं साइड में सिलाई कर देता हूँ, तीनों अस्तर एक साथ रखकर सिलाई कर देनी है। तो इसी तरह यहाँ दूसरी साइड भी हमें तीनों अस्तर एक साथ रखकर हमें यहाँ सिलाई कर देनी है और तीनों अस्तर हमें जोड़ देना है एक साथ। और हमें ये बॉर्डर लेनी है और ये बॉर्डर के साथ हमें एक ऐसी पट्टी लगा देनी है जो इस तरह की पट्टी मैंने तैयार कर ली है पहले से ही, वो हमें इस तरह से यहाँ बॉर्डर के साथ जोड़ देनी है। तो यहाँ बॉर्डर के साथ मैं ये पट्टी जोड़ देता हूँ। अब ये पॉकेट के साथ हमें बॉर्डर जोड़ देनी है। इस तरह से हमें दोनों जिप रख देनी है और यहाँ ऊपर हमें बॉर्डर जोड़ देनी है हमें। तो यहाँ इस तरह हमें बॉर्डर रखनी है ऊपर और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से हमें ये बॉर्डर जोड़ देनी है जिप के साथ। तो इसी तरह यहाँ दूसरी साइड भी हमें ये जिप के साथ ये बॉर्डर जोड़ देनी है। इस तरह से हमें दोनों जिप कर देनी है। अस्तर हमें नीचे की साइड इस तरह से मोड़ देना है। और अब यहाँ ऊपर हमें बॉर्डर रख देनी है और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से हमें दोनों बॉर्डर जोड़ देनी है जिप के साथ। और अब यहाँ बॉर्डर में नीचे हमें सेंटर में निशान कर देना है। तो यहाँ सेंटर पे निशान कर देता हूँ। इसी तरह यहाँ दोनों बॉर्डर पे हमें नीचे सेंटर पे निशान कर देना है। इस तरह से सेंटर से मोड़ देना है और यहाँ सेंटर में निशान कर देना है। और अब ये जो हमारा पार्ट है यहाँ भी हमें सेंटर में निशान कर देना है। तो इस तरह से सेंटर से मोड़ देना है और यहाँ सेंटर पे हमें निशान कर देना है। तो इसी तरह हमें यहाँ सामने साइड भी हमें सेंटर पे निशान कर देना है और यहाँ साइड में भी हमें सेंटर में निशान कर देना है। इस तरह से हमें सेंटर पे निशान कर देंगे।
और अब यहाँ से पॉकेट का और ये पार्ट का दोनों सेंटर का निशान मिला लेना है। तो इस तरह से ये दोनों सेंटर मिलाकर हमें यहाँ से सिलाई शुरू करनी है। तो यहाँ से हमें इस तरह से पॉकेट जोड़ देना है, जिप वाला पॉकेट। और ये बॉर्डर का सेंटर का निशान और ये पार्ट का निशान हमें दोनों मिला लेना है। और ये बॉर्डर हमारी ज़्यादा बॉर्डर है, थोड़ी मैंने ज़्यादा रखी है बॉर्डर, और हमें यहाँ बॉर्डर ज़्यादा है उसको हमें बाहर निकाल लेना है। और इस तरह से हमें राउंड दे देना है बॉर्डर को, राउंड में हमें सिलाई कर देनी है और ज़्यादा बॉर्डर है उसको हमें बाहर कर देनी है। तो इस तरह से हमें निशान मिलाकर ये बॉर्डर लगा देनी है। और अब यहाँ से जिप को हम खोल लेंगे। तो यहाँ भी हमें दोनों निशान मिला लेना है। इस तरह से दोनों निशान मैंने मिला लिया है। तो यहाँ भी हमें दोनों निशान मिलाकर बॉर्डर लगानी है और यहाँ हमें राउंड दे देना है बॉर्डर को। राउंड में हमें सिलाई करके इस तरह से हमें बॉर्डर लगा देनी है।
तो इस तरह से हमें पॉकेट लगा देना है और यहाँ जो ज़्यादा बॉर्डर है उसको हमें cutting कर लेनी है। तो यहाँ से दोनों बॉर्डर में cutting कर लेता हूँ जो ज़्यादा बॉर्डर है उसको। और अब यहाँ अस्तर खुला है वहाँ से हमें इस purse को पलटा लेना है। तो इस तरह से मैं पलटा लेता हूँ। तो हमें अच्छे तरीके से पलटा लेना है। और अभी अस्तर को हमें बाहर कर देना है इस तरह से। और यहाँ खुला है वहाँ भी हमें सिलाई कर देनी है। तो यहाँ तीनों अस्तर एक साथ रख देना है और यहाँ ऊपर से हमें इस तरह से मोड़ देना है और यहाँ ऊपर हमें सिलाई कर देनी है। तो इस तरह से हमें सिलाई कर देनी है और ये purse हमारा अंडरग्राउंड हो जाएगा। सिलाई हमारी सभी अंडरग्राउंड में हो जाएगी और ये अस्तर हमें अंदर कर देना है। इस तरह से हमारा purse अंडरग्राउंड हो जाएगा।
और दोस्तों इस तरह से हमारा ladies purse तैयार हो गया है और ये बनने के बाद जो इस तरह से दिखता है, जो इस तरह से मैंने बना लिया है। और दोस्तों आप भी घर पर ये purse ज़रूर बनाएं और आपसे कैसा बनता है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और आगे शेयर भी करें। और दोस्तों अभी तक आपने मेरी चैनल subscribe नहीं की तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें और जिन लोगों ने मेरे चैनल पहले से subscribe कर रखी है उसका बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ में बेल आइकॉन भी दबाएँ। Thank you.